Hey guys, welcome back to Sartaz sir की क्लास। सो गाइस, आज है हमारी सुपर Advance English Speaking की क्लास का 60वां दिन। 60 दिन हो गए आज पूरे। और आज के दिन फिर से मैं आपको एक और मजेदार टॉपिक पढ़ाऊंगा। आज मैं आपको बताऊंगा नीड और Dare का सही इस्तेमाल, कि आप इसे अपनी इंग्लिश में कैसे यूज कर सकते हैं। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी जानकारी जो कि आप जानते ही हैं, जैसा कि आपको पता है कि मेरा Spotify पर एक पॉडकास्ट है। पॉडकास्ट मतलब जैसा आप मुझे यूट्यूब पर देख पाते हैं ना, देखकर इंग्लिश सीखते हैं, वैसे ही पॉडकास्ट पर आप मुझे सुन सकते हैं। वहां पर मेरी आवाज आती है, वहां पर आप मुझे सुनकर इंग्लिश सीख सकते हैं। वहां पर भी मैं बहुत कमाल कमाल की चीजें अपलोड करता हूं। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाइए सबसे पहले तो Spotify एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए अगर नहीं की है तो, और उसके बाद मेरे podcast learn English with Sartaj को फॉलो कर लीजिए और वहां पर भी एक बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए ताकि कोई भी आ, मेरी ऑडियो आए तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए एक्सक्लूसिव कंटेंट का। तो जल्दी से मुझे मेरा पॉडकास्ट जो है मुझे Spotify पर फॉलो कर लीजिए। तो आज हम सीखने वाले हैं Dare और Need की, आ, Need का सही इस्तेमाल। और हाँ, कल से मैं आपकी English Speaking की प्रैक्टिस शुरू करवा रहा हूं, so be ready for that, क्योंकि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। चलो फिलहाल आज हम यूज सीखते हैं किस किस का, Need और Dare का। तो हेडिंग डाल लेते हैं Need और Dare। सबसे पहले हम Need की बात करेंगे, हम जानेंगे Need का यूज कहां करते हैं और फिर Dare का यूज भी जानेंगे। ठीक है, अब आपको दिखाई दे रहा होगा। तो भाई देखो, ये जो Need और Dare हैं ये ऐसे ऐसे मॉडल्स हैं इंग्लिश के कि इन्हें दो तरीके से यूज किया जाता है और वो दोनों तरीके मैं आपको सिखा रहा हूं ताकि आपको जो है क्या नाम है कभी भी कंफ्यूजन ना हो। तो सुनिए, पहला जो तरीका होता है Need को या Dare को, पहले Need के बारे में जानेंगे, वो होता है मेन वर्ब वाला। उसमें क्या होगा, अफर्मेटिव में सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद Need और फिर To, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये फॉर्मूला होगा। Subject need plus to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। लेकिन Need में एस लगाना पड़ेगा। कब लगाना पड़ेगा? जब हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर होगा। सिंगुलर तो आप समझते ही हैं, ही, she, name या इट, ये सिंगुलर पर्सन होते हैं। ही हो, शी हो, किसी का भी नाम हो या इट हो, तो Need में एस लगाना पड़ेगा। आई you भी हो तो नहीं लगाना पड़ेगा, तब खाली Need to. और अगर आपका नेगेटिव आएगा तो भाई आप do does लगेगा, डू और या डज में से कोई एक, और नॉट, अब एस हट जाएगा, अब नहीं लगेगा S S. Need to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। क्यों नहीं लगेगा एस एस? क्योंकि वो जो एस एस है वो सिर्फ और सिर्फ अफर्मेटिव में लगता है, वो भी ही she name it के साथ। नेगेटिव में किसी के साथ नहीं लगेगा, आप do does अलग अलग करना पड़ेगा। सिंगुलर हो तो डज, प्लूरल हो तो डू। और अगर इंटेरोगेटिव बनाएंगे तो डू और डज पहले आ जाएगा, डू और डज पहले आ जाएगा और फिर आपका वही सब्जेक्ट रहेगा और फिर वही Need और फिर टू और फिर वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म क्वेश्चन मार्क के साथ। आओ डायरेक्टली एग्जांपल लेते हैं। जैसे मुझे कहना है नीड, नीड का एग्जांपल दे रहे हैं तो नीड का मतलब होता है ज़रूरत, आवश्यकता। जैसे तुम्हें जाने की ज़रूरत है, तुम्हें जाने की ज़रूरत है, ज़रूरत है। अब कैसे बनाएँगे तुम्हें जाने की ज़रूरत है? You need to go, you need to go. अब यहाँ पर देखिए नीड में एस नहीं लगा, वजह क्या है? क्योंकि एस सिर्फ़ लगता है ही she name it के साथ, तो यू तो ही she name it में है ही नहीं, तो वहाँ पर एस नहीं लगा। यहाँ पर बिना एस के you need to go. अब इसी को मैं अगर नेगेटिव बोलूं, नहीं भाई नहीं, तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पे मैं कहूँगा you do not, you do not need to go, need to go. क्यों डू लगाया? क्योंकि जो डज है वो ही she name it के साथ ही लगता है खाली। अब हम इसका एक डज वाला एग्जांपल भी लेते हैं। अब यहाँ पे एक आपको बहुत मजेदार बात बताऊँगा मैं आपको। पहले देखिए, जैसे सचिन को खेलने की जरूरत है, सचिन को खेलने की जरूरत है, तो यहाँ पे मैं कहूँगा सचिन नीड्स। अब देखिए नीड में एस लगाना पड़ा, क्यों लगाना पड़ा? वजह यह है क्योंकि ही शी नाम और इट, अब सचिन तो एक नाम है तो इसलिए यहाँ ही she name it के साथ लगेगा, तो लग गया सचिन नीड्स टू प्ले। लेकिन अगर मैं इसी को मना करूँ, नहीं भाई नहीं, सचिन को तो खेलने की जरूरत नहीं है, तो सचिन डज नॉट, अब डज नॉट आ जाएगा, need to play, need to play. भाई यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन अब एक कहानी में ट्विस्ट आ गया है। मैंने आपको बोला था कि नीड और Dare दोनों को आप दो दो तरीके से यूज कर सकते हैं। अभी Dare की तो बात नहीं कर रहे हैं, नीड को अब आप दो तरीके से यूज कर सकते हैं। पहला तरीका तो ये टेंस वाला हो गया, मेन वर्ब वाला, टेंस की तरह कि भाई एस एस भी लगाना है, नेगेटिव में do does भी आएगा। एक जो इसका तरीका आता है वो मॉडल वाला तरीका आता है, तो वो भी आप सीख लीजिए ताकि फ्यूचर में आपको कोई पकड़े ना। और वो वाला तरीका देखिए क्या है, वो वाला तरीका यह है कि सबसे पहले अफर्मेटिव की सब्जेक्ट, उसके बाद Dare और उसके बाद सॉरी नीड, क्योंकि नीड की बात हो रही है, नीड और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, बस खत्म, टू वगैरह कुछ नहीं। और कमाल की बात एस वेस भी नहीं, he she name it I you we they, सबके साथ Dare. और जब आप नेगेटिव वाला बनाएँगे तो सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद नीड नॉट, नीड नॉट और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। और इंटेरोगेटिव बनाएँगे तो नीड पहले आ जाएगा और फिर सब्जेक्ट और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्वेश्चन मार्क के साथ एंड करेंगे। देखा तो यहाँ पे क्या हो गया कि अब एस एस यानी टेंस वाला तरीका नहीं है, ये दूसरा तरीका है। तो आप इससे बनाएँ या उससे बनाएँ, या कोई एक अपनी लाइफ में सोच ले मैं ऐसे यूज करूँगा, ये वाला ज्यादा आसान है, लेकिन नॉलेज दोनों की हो ताकि फ्यूचर में कोई आपके सामने ऐसा सेंटेंस आए तो आप गड़बड़ ना करें। तो चलो बनाते हैं, जैसे तुम्हें या उसे, उसे उसे पढ़ने की जरूरत है, पढ़ने की जरूरत है, जरूरत है। तो यहां पे ही नीड स्टडी या ही नीड रीड, तो स्टडी कर सकते हैं। ये देखिए नीड में ना तो एस आया और टू भी नहीं आएगा, ये ध्यान रखिएगा, टू बिल्कुल नहीं लगाएंगे। अब इसको अगर मैं नेगेटिव बनाऊं, नहीं भी उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। He need not study, he need not study, he need not study. और अगर इसी को मैं क्या वाला करूं तो क्या वाले में बस वो नीड पहले आ जाएगा, काम खत्म। Need he study, need he study, ये लीजिए देखिए नीड ही स्टडी हो गया। कितना इजी होता है, है नहीं? अब नीड को समझ लिया कि नीड को अगर नीड के साथ टू लगाना है तो टेंस वाला रूल अपनाएंगे कि भाई वो एस वेस भी लगाना पड़ेगा, नेगेटिव में do does भी आएगा, और टू हटाएंगे तब तो बिल्कुल सिंपल ही फॉर्मूला है, तो वो सिर्फ और सिर्फ सिंपल ऐसे रह जाएगा। मुझे पढ़ने की जरूरत है, I need read, I do, I do not need, do तो लगे, I need not read, need I read, क्या मुझे पढ़ने की जरूरत है। अब बात करते हैं Dare की। Dare, Dare का मतलब होता है हिम्मत या साहस, हिम्मत या साहस। चलो बनाते हैं। इसके भी दो तरीके हैं। पहला तरीका टेंस वाला, और टेंस वाला क्या है, सब्जेक्ट प्लस Dare, लेकिन Dare में एस लगाना पड़ेगा अगर सब्जेक्ट सिंगुलर हुआ तो, फिर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और अगर नेगेटिव बना रहे हैं तो do does subject, फिर उसके बाद डू या डज में से कोई एक चीज, और फिर नॉट, और फिर वही Dare to, और फिर वही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। और अगर क्या वाला बना रहे हैं तो do does पहले लगाना पड़ेगा, और फिर वही, अ, जो है Dare to, और, अ, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। टू जरूर चिपका रहेगा, subject plus do not dare to और प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नेगेटिव में भी, जैसे कि बोल दिया मैंने। अब अगर आप इसे मॉडल की तरह यूज करेंगे एज अ मॉडल, तो देखिए वो कैसे करेंगे, वो भी मैं फॉर्मूला हाथों हाथ लिख देता हूं। वो फॉर्मूला कुछ इस तरीके से होगा, सब्जेक्ट प्लस Dare और प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और नेगेटिव होगा subject plus dare not, dare not, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अगर क्या वाला बनाएंगे तो Dare पहले लिख देंगे, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्वेश्चन मार्क के साथ। कोई do does नहीं, कोई एस I S का चक्कर नहीं। भाई ये वाला तो सबसे सिंपल लग रहा है, आप इस तरीके से ही बना सकते हैं और इस वाले तरीके से बना सकते हैं, ये टेंस वाला तरीका है, ठीक है। आओ अब इस पे एग्जांपल लेते हैं। जैसे एग्जांपल लेते हैं, मैंने कहा उसमें, उसमें लड़का है माना कि उसमें बोलने की हिम्मत है, बोलने की हिम्मत है, उसमें बोलने का साहस है, वो बोलने की हिम्मत रखता है।
उसमें बोलने की हिम्मत है। तो हम दो तरीके से बनाएंगे, इस वाले से भी, टेंस वाले तरीके से भी और मॉडल वाले तरीके से भी। तो टेंस वाले तरीके से बनाएंगे तो लड़का ही, उसने ही, अब Dare में एस लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि टेंस वाले तरीके में ही, she, name it के साथ एस लगेगा और आई you we के साथ नहीं लगेगा। तो अगर यहां मैं होता, मुझ में बोलने की हिम्मत है तब भी ऐसे नहीं लगता, आई के साथ नहीं। तुम में बोलने की हिम्मत है तब भी नहीं लगता, यू के साथ नहीं, आई you we के साथ नहीं। तो ही डेयर्स टू भी आएगा, टू स्पीक। और इसी को मैं मना करूं, नहीं भाई उसमें बोलने की हिम्मत कहां है यार, बेकार लड़का है, तो he does not, he does not dare, अब खाली Dare आ गया, टू स्पीक। और इसी तरीके से क्या उसमें बोलने की हिम्मत है, तो डज पहले आ जाता। अब देखिए यहां पे do does आ गया तो Dare में एस हट गया, टेंस वाले रूल है। लेकिन इसमें तो ऐसे I S का चक्कर ही नहीं है ना, do does का चक्कर। सिंपल सी बात, he dare speak, he dare speak, उसमें बोलने की हिम्मत है। उसमें बोलने की हिम्मत नहीं है, he dare not speak, he dare not speak. और क्या उसमें बोलने की हिम्मत है, Dare पहले लिख देंगे, dare he speak, dare he speak, इस तरीके से। कितना आसान है ना। तो यहां पे हमने देख लिया कि Dare को हम दो तरीकों से यूज कर सकते हैं, सेम do को भी कर सकते हैं। एक तो टेंस में भी कर सकते हैं तो उसमें एस I S का ध्यान रखना पड़ेगा, do does लगाना पड़ेगा, और अगर आप मॉडल की तरह करते हैं तब तो टेंशन ही नहीं है। तो मैं तो सजेस्ट करूंगा मॉडल की तरह आप यूज करिए, मौज मारिए। अब आपके लिए एक छोटा सा you work है, ध्यान से देखिए। जैसा कि हमने Dare और Need के बारे में ऑलरेडी पढ़ ही लिया है, तो मैं अब आपको चार सेंटेंसेस देता हूं, एक का एक ही बनाना है। जैसे पहला सेंटेंस है, जैसे उसमें, उसमें चलने की हिम्मत नहीं है, या दूसरा बनाते हैं उसमें, उसमें, उसमें गाना गाने की, थोड़ा मुश्किल कर देते हैं, गाना गाने की हिम्मत नहीं है, गाने की हिम्मत नहीं है, उसमें गाना गाने की हिम्मत नहीं है, उसमें गाना गाने का साहस नहीं है। या फिर जैसे मुझे बोलना है तुम्हें दौड़ने की जरूरत है, दौड़ने की जरूरत है, जरूरत है। एक और बनाते हैं, जैसे हमें कार चलाने की, कार चलाने की जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है। और एक और बनाते हैं लास्ट, जैसे क्या मुकेश में, मुकेश में, आ, मुकेश में, मुकेश में, टीवी देखने की हिम्मत है, टीवी देखने की हिम्मत है, हिम्मत है। लीजिए, ये हमारे पास सेंटेंसेस हो गए चार।
उसमें गाना गाने की हिम्मत नहीं है, तुम्हें दौड़ने की जरूरत है, हमें कार चलाने की जरूरत नहीं है, क्या मुकेश में टीवी देखने की हिम्मत है? आपको इन चारों सेंटेंसेस को किस तरह से ट्रांसलेट करना है, आपको ट्रांसलेट करना है जो है मॉडल वाले तरीके से, बिना टू का यूज किए, ताकि और अच्छे से और आसानी से आप इसे सीख सकें। इसका आंसर वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर पोस्ट कर दीजिएगा और मैं बेस्ट आंसर को पिनअप करूंगा ताकि वो हमेशा टॉप पर जगमगाता रहे। नेक्स्ट क्लास में मिलूंगा किसी नए टॉपिक के साथ, और हाँ, नया टॉपिक नहीं, अब तो English Speaking की प्रैक्टिस करेंगे डेली। चलिए अपना ध्यान रखिएगा तब तक के लिए, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार चेक कर लीजिएगा, मेरे Spotify Podcast को फॉलो जरूर कर लीजिएगा। अपना ध्यान रखिए तब तक के लिए, टेक केयर, बाय बाय।